Namaskar Dosto, स्वागत है आप सभी का एजुकेशनल अखाड़े में और ये है आपका अपना चैनल जिस पे आपको मिलती रहती है study tips, educational news और कैरियर हैक्स। आज का हमारा वीडियो एक फुल ऑन डिस्कशन होगा, एक चर्चा करेंगे कि should I go for improvement. ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है बच्चों के माइंड में इस सवाल को लेकर। इस कहानी की शुरुआत वहाँ से हुई है जब से ट्वेल्थ के रिजल्ट अनाउंस हुए हैं, तब से कहीं ना कहीं बच्चे अपने मार्क्स और परसेंटेज को लेके असमंजस में हैं, कंफ्यूज हैं, कॉन्फ्लिक्ट में हैं कि Improvement exam दें या बैचलर डिग्री को परस्यू कर लें। तो अगर आप इस कैटेगरी में हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो सकें। चलिए बात करते हैं कि हु थिंक्स For Improvement, कौन से बच्चे हैं जो Improvment के बारे में सोचते हैं। देखिए, मैंने इसको दो कैटेगरी में बांटा है, यानी कि देखा जाए अगर तो दो कैटेगरी के बच्चे हैं जो Improvment के बारे में सोचते हैं। तो पहली कैटेगरी में वो आते हैं जिन्होंने अपना क्वालिफाई PercentageReally matters, यानी कि अगर किसी बच्चे ने जेई के लिए सोचा है और उसने 75% यानी कि जो जेई की मिनिमम कट ऑफ है सिक्स सेवेंटी फाइव परसेंटेज, वो उसने क्रॉस नहीं की है, उससे उसको कम आया है, इसलिए वो Improvment के बारे में सोच रहा है। दूसरी कैटेगरी में वो आते हैं वो बच्चे जिन्होंने सारी लिमिट्स क्रॉस कर ली हैं लेकिन उसने अपनी खुद की लिमिट क्रॉस नहीं की, यानी कि उसने जितना परसेंटेज सोचा था वो उतना क्रॉस नहीं कर पाया, उतना नहीं ला पाया। जस्ट एन एग्जाम्पल, अगर किसी स्टूडेंट को 77 आया है और उसने 85 एंड 90 के लिए सोचा था, तो बहुत दुखी होके डिप्रेशन में जाके उसने ये तय किया है कि वे अगले साल Improvment देगा और सबको शो करेगा कि उसमें भी दम है। तो कहीं ना कहीं वो प्रेशराइज हो रहा है और ये दोनों ही कैंडिडेट सोचते हैं कि हम Improvment देंगे, लेकिन कहीं ना कहीं इन दोनों को नहीं पता कि वे सही हैं या गलत हैं। चलिए थोड़ा चश्मे को साफ करते हैं और देखते हैं कि आखिर में परसेंटेज की ज़रूरत पड़ती कहाँ पे है। देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लंबी चौड़ी लिस्ट पड़ी है, तो मिनिमम इन जगह पे पड़ती है ज़रूरत परसेंटेज की।
आईआईटी जेईई में आपको 75 परसेंट चाहिए मिनिमम। अगर आपको ड्यू के टॉप कॉलेज चाहिए तो आपको 90 परसेंट चाहिए चाहिए। एयरफोर्स, आर्मी, नेवी अगर आप ज्वाइन करते हैं या तो सीडीएस या तो एनडीए एंट्री से, तो आपको इंग्लिश में 50 मार्क्स मिनिमम चाहिए। एक खास तरह की एंट्री होती है आर्मी के लिए, टीईएस टेक्निकल एंट्री स्कीम, उसमें मिनिमम 70 परसेंट चाहिए आपको पीसीएम के लिए, पीसीएम में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में। आईआईएम से अगर आपको एमबीए करना है तो आपको 90 परसेंट उससे ऊपर या 80 परसेंट उसके ऊपर आना चाहिए। हालांकि इसकी कोई मिनिमम PERCENTAGE नहीं है, लेकिन यहाँ पे आईआईएम के स्कोर में आपकी कैट के मार्क्स, ट्वेल्थ, टेंथ और ग्रेजुएशन के PERCENTAGE की पॉइंट्स बैठते हैं और लास्ट में जाके एक लिस्ट निकलती है। तो वहाँ पे ऐसा माना गया है कि 80 के ऊपर रहा तो सही रहा है। और आपके बीटेक प्लेसमेंट्स में, यानी कि जितने भी इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, जब वो प्लेसमेंट के लिए बैठते हैं, जब कंपनियां आती हैं तो वे कुछ सर्टेन PERCENTAGE की लिमिट सेट करती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे दो टाइप कंपनियां आती हैं, service based company, product based companies. जो आपकी सर्विस बेस्ड कंपनीज हैं वह सिक्सटी परसेंट रखती हैं मोस्ट ऑफ अस जितनी कंपनियां हैं अप्रॉक्स, और आपके जो भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है वे रखते हैं सेवेंटी परसेंट। पहली कैटेगरी में आ जाते हैं आपके टीसीएस, टेक महिंद्रा, इन्फोसिस, विप्रो, और प्रोडक्ट बेस्ड में आते हैं आपके गूगल, फेसबुक, याहू, जैसा कि आप जानते हैं। और आखिर में कभी-कभी इंटरव्यूज में PERCENTAGE का थोड़ा सा इन्फ्लुएंस पड़ता है। जो भी इंटरव्यूअर है वे आपकी प्रोफाइल देखता है और कहीं ना कहीं फाइव टू टेन परसेंट ये वहाँ पे रोल प्ले करता है। अगर एक एक्सपीरियंस लिया जाए तो I think less than five percent हो। ओके, सो अगर एक ब्रॉड व्यू लिया जाए और इन सारे चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए एक सही डिसीजन लिया जाए तो जैसा कि जग जाहिर है कि दो तरह की कैटेगरियां हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब एक्वायर करने के लिए। जैसा कि जानते हैं यूपीएससी, एसएससी, बैंक पीओ और रेलवेज में PERCENTAGE की जरूरत नहीं पड़ती है। हालांकि कैरियर बहुत सुपर कैरियर होता है इसके अंदर। और प्लेसमेंट में, बीटेक के प्लेसमेंट्स में आपकी थोड़ी बहुत पड़ती है PERCENTAGE की ज़रूरत। अगर अगर देखा जाए तो जो गवर्नमेंट जॉब्स है, यूपीएससी, एसएससी, बैंक पीओ, रेलवेज, ये फर्स्ट क्लास जॉब्स है सारी। और कभी-कभी जो बीटेक वाले हैं वे इसे छोड़ के इस कैटेगरी में आते हैं ताकि वे सेफ खेलें, क्योंकि इसमें जॉब सिक्योरिटी भी है और पैसा भी है।
और अगर आपको एक बार जॉब मिल जाता है तो उसकी आगे की सारी तरक्की आपकी परसेंटेज पे डिपेंड नहीं करती है। ओके, तो फिर घंटा काम करेगा आपका परसेंटेज। आपके जॉब के बाद आपके परसेंटेज की कोई रिस्पेक्ट नहीं है। फिर आपका काम, आपका प्रोफाइल, आपने जो भी किया है वे डिपेंड करता है, आपकी मेहनत, आपके जितने भी रिलेशंस हैं आपकी कंपनी में। ओके, सो अगर फ्यूचर प्लानिंग की जाए और बात किया जाए तो अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब के एस्पिरेंट हैं तो आंख बंद करके आप एंट्रेंस पे ध्यान दीजिए, ना ही कि आप परसेंटेज की बांसुरी बजाए। और अगर आप प्राइवेट जॉब के सीकर हैं, यानी कि प्राइवेट जॉब के बारे में सोच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं परसेंटेज आपको लगेगी। और अगर कंक्लूजन के बारे में बात करें तो जो भी कैटेगरी वन के हैं स्टूडेंट हमारे, उनको कहीं ना कहीं improvment देना पड़ सकता है। देखिए कैटेगरी वन में बहुत सारे स्टूडेंट आते हैं। कभी-कभी क्या होता है, बच्चों के 50 के कम परसेंट आते हैं, यानी कि 50 से भी नीचे आते हैं परसेंट, 45, 46। उन बच्चों को सीबीएसई से तो improvment देना ही नहीं चाहिए, उनको री अपेयर होना चाहिए स्टेट बोर्ड से, ताकि उनके, हालांकि उनके 50 एबव हो या 60 एबव हो। और जिनके 60 एबव होते हैं परसेंटेज सीबीएसई बोर्ड से, उनको आई थिंक improvment नहीं देना चाहिए। हालांकि वे जेई के लिए नहीं हैं, लेकिन जेई को छोड़ के भी बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं देखें तो। और अगर देखा जाए तो जो कैटेगरी टू के हैं, यानी कि वो बच्चे जिनको मार्क्स तो अच्छे आ गए हैं लेकिन उनको और चाहिए थे, इसलिए वो improvment दे रहे हैं। तो भाई आप बेवकूफ़ी कर रहे हो, इससे आपका टाइम वेस्ट होगा और कुछ नहीं। ओके, सो आप आगे पे ध्यान दीजिए, आगे पे कॉन्सेंट्रेट कीजिए, तो हो सकता है ये आपकी मिस्टेक हो। तो ये तो था फुल एनालिसिस आज के इस वीडियो में। और जाते जाते दो पंक्तियां कहना चाहूँगा। एक बहुत ही फेमस कोट है इंग्लिश का कि opportunity comes alone and misfortune comes with neighbour, यानी कि आपको जो भी मौके हैं वे अकेले आते हैं, और अगर किस्मत बुरी हुई तो बुरी किस्मत पड़ोसियों के साथ दर्शन देती है। इसलिए मेहनत कीजिए और हमेशा अपनी अपॉर्चुनिटीज़ का यूज़ कीजिए।
सो सो स्टे मोटिवेटेड और लगे रहिए अपने काम पे, टाइम वेस्ट मत कीजिए। सो ये तो था आज के अखाड़े का ज्ञान। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक मार दीजिए। किसी भी तरह का प्रश्न है या सवाल है आपके मन में तो ठोक के कमेंट कर दीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही वीडियोस के लिए, क्योंकि हम बहुत मेहनत करते हैं यहाँ पे आपके लिए वीडियोस बनाते हैं। और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन।